हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने इस YouTube channel explain only for you में। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम आप लोगों को सिखलाने वाले हैं कि पाँच से किसी भी संख्या में भाग कैसे दे सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम चार प्रश्नों को हल करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम पहले प्रश्न को हल करते हैं। तो इसमें दिया है कि पाँच से आपको पच्चीस में क्या करना है, तो भाग करना है। तो आप कैसे कर सकते हैं? तो सबसे पहले आपको पढ़ना होगा कि पाँच के पहाड़े में पच्चीस कितना बार में आता है। तो पाँच के पहाड़े में पच्चीस पाँच बार में आता है, मतलब पाँच का पहाड़ा पाँच बार पढ़िएगा तो पच्चीस आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको पच्चीस लिख देना है। अब देखिए यहाँ पर माइनस का चिन्ह लगाना है। अब देखिए पच्चीस में से पच्चीस घटाइएगा तो जीरो हो जाएगा, इसलिए आपको काट देना है। अब देखिए यहाँ पर दूसरा नंबर प्रश्न दिया है, इसमें दिया है कि पाँच से आपको 125 में भाग देना है। तो सबसे पहले आपको इस दो संख्या को कटाना होगा, बारह को। तो आपको पाँच का पहाड़ा पढ़ना होगा कि बारह आ जाए, लेकिन पाँच के पहाड़े में तो बारह नहीं आता है। तो आपको पाँच का पहाड़ा ऐसा पढ़ना होगा कि इस बारह से अधिक ना हो, लेकिन बारह से एक दो कम हो जाए वो ठीक है। तो पाँच का पहाड़ा अगर दो बार हम लोग पढ़ते हैं तो यहाँ पर पाँच दूना का दस हो जाएगा। लेकिन अगर पाँच का पहाड़ा तीन बार पढ़ते हैं तो पाँच तीन पंद्रह हो जाएगा, लेकिन बारह से अधिक नहीं होना चाहिए। लेकिन पंद्रह क्या हो जा रहा है, तो बारह से अधिक हो जा रहा है, इसलिए हम पंद्रह ना लेकर हम पाँच का पहाड़ा दो बार पढ़कर दस ही लेंगे। तो यहाँ पर दस रख देंगे। अब देखिए यहाँ पर माइनस का चिन्ह लगा देना है। अब देखिए एक में से एक घटाइएगा तो जीरो होगा, इसलिए इसको आपको काट देना है। अब देखिए दो में से जीरो घटाइए तो यहाँ पर सिर्फ दो बचेगा, ठीक है। ऊपर से क्या उतरेगा, तो ऊपर से पाँच उतरेगा, मतलब एक अंक है तो एक अंक उतर जाएगा। अब देखिए आपको पच्चीस से पाँच के पहाड़े में कितना बार में आता है, तो पाँच का पहाड़ा पाँच बार पढ़ते हैं तो ये पच्चीस से आसानी से कट जाएगा। तो हम यहाँ पर पच्चीस लिख देंगे। अब यहाँ पर आपको माइनस का चिन्ह लगा देना है। अब देखिए पच्चीस में से पच्चीस घटाइएगा तो जीरो होगा, इसलिए आपको इसको क्या कर देना है, तो काट देना है। तो चलिए फ्रेंड्स, हम और दो प्रश्नों को हल करते हैं ताकि आपको अच्छी तरह से समझ में आ सके। तो देखिए फ्रेंड्स, ये तीसरा नंबर प्रश्न है और ये क्या है, तो चौथा नंबर प्रश्न है। तो सबसे पहले हम इस तीसरे प्रश्न को हल करते हैं। तो इसमें दिया है कि पाँच से आपको बारह सौ पचपन में भाग देना है। तो आप इसको कैसे कर सकते हैं? तो सबसे पहले आपको दो संख्या को कटाना होगा, मतलब बारह है तो बारह को आपको कटाना होगा। तो आप बारह को कटाने के लिए पाँच का पहाड़ा ऐसा पढ़िए कि पाँच के पहाड़े में बारह ये आ जाए, लेकिन पाँच के पहाड़े में तो बारह नहीं आता है।
तो आपको पाँच के पहाड़ा ऐसा पढ़ना होगा कि इस बारह से अधिक ना हो, लेकिन बारह से एक या दो कम हो जाए वो ठीक है। तो पाँच का पहाड़ा अगर दो बार पढ़िएगा तो ये पाँच दूना का दस हो जाएगा। तो आपको दस रख देना है। अब यहाँ पर माइनस का चिन्ह लगाना है। अब देखिए एक में से एक घटाइए तो जीरो होगा, तो आपको इसको काट देना है। अब देखिए दो में से जीरो घटाइएगा तो दो ही आएगा। अब देखिए ऊपर से एक अंक आपको उतार देना है, तो ऊपर से हम एक अंक उतारेंगे तो उतर जाएगा एक अंक पाँच। तो अब पाँच के पहाड़ा पढ़ना है कि पच्चीस आ जाए, तो पाँच का पहाड़ा अगर पाँच बार पढ़िएगा तो ये पच्चीस आसानी से आ जाएगा। तो आप यहाँ पर माइनस का चिन्ह लगा दीजिएगा। अब देखिए पच्चीस में से पच्चीस घटाइएगा तो जीरो होगा, इसलिए आपको इसको काट देना है। अब ऊपर यहाँ पर क्या बचा है तो सिर्फ एक अंक बचा है, तो एक अंक क्या बचा है तो सिर्फ पाँच बचा है, तो पाँच आपको यहाँ पर रख देना है। अब देखिए पाँच के पहाड़े मतलब पाँच का पहाड़ा ऐसा पढ़िए कि ये पाँच आसानी से कट जाए। तो पाँच का पहाड़ा अगर एक बार पढ़ते हैं तो ये पाँच आसानी से कट जाएगा। तो यहाँ पर माइनस का चिन्ह लगा देना है। अब देखिए पाँच में से पाँच घटाइएगा तो जीरो होगा, इसलिए आपको इसको क्या कर देना है तो काट देना है। तो देखिए यहाँ पर अब चौथा नंबर प्रश्न है, इसमें दिया है कि पाँच से आपको 225 में भाग देना है। तो आप इसको कैसे कर सकते हैं? तो सबसे पहले आप इस दो संख्या को कटाइए, मतलब बाईस को कटाइए। तो पाँच का पढ़ा आपको ऐसा पढ़ना होगा कि ये बाईस आसानी से आ जाए, लेकिन पाँच के पढ़ने में तो बाईस नहीं आता है। तो आपको पाँच का पढ़ा ऐसा पढ़ना होगा कि ये बाईस से अधिक ना हो लेकिन बाईस से कम हो जाए वो ठीक है। तो हम पाँच का पहाड़ा चार बार पढ़ते हैं, तो यहाँ पर पंचों का बीस हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर माइनस का चिन्ह लगा देना है। अब देखिए दो में से दो घटाइएगा तो जीरो होगा, इसलिए आपको इसको काट देना है। अब देखिए दो में से जीरो घटाइएगा तो यहाँ पर सिर्फ दो आएगा। अब ऊपर से एक अंक पाँच उतर जाएगा, तो यहाँ पर पाँच आपको रख देना है। अब आपको पाँच का पढ़ा ऐसा पढ़ना होगा कि ये पच्चीस आसानी से कट जाए। तो अगर पाँच का पढ़ा आप पाँच बार पढ़ते हैं तो ये पच्चीस आसानी से कट जाएगा। तो यहाँ पर आपको लिख देना है पच्चीस और यहाँ पर आपको माइनस का चिन्ह लगा देना है। अब देखिए पच्चीस में से पच्चीस घटाइएगा तो जीरो होगा, तो जीरो होगा तो इसको आपको काट देना है। तो फ्रेंड्स आप आसान तरीका से इस तरह आप आसान तरीका से किसी भी पाँच से किसी भी संख्या में भाग दे सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स मैं आशा करता हूं कि मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। तो मेरे वीडियो को एक लाइक कर देना और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल घंटी को दबाकर ऑल पर जरूर सेलेक्ट करना।